Hello everyone and welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक cloze test को, जो कि SSC CGL TIER-1 2023 में पूछा गया है। cloze test पे आने के पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, वो ये है कि Google play store पर मेरा app Success Sagar with Ravi launch हो चुका है और इस पे individual English for all competitive exams like SSC, bank, NDA, CDS, CPOSI या जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप English पढ़ना चाहते हैं, उसमें ग्रामर के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जितने भी सारे टॉपिक्स हो सकते हैं, सारे टॉपिक्स की क्लास चलनी शुरू हो चुकी है, जिसमें ज़ीरो से लेके एडवांस लेवल तक के सारे कॉन्सेप्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आप ग्रामर में कमज़ोर हैं, आपको सेंटेंसेस में एरर फाइंड आउट करना नहीं आता, आप सेंटेंसेस पढ़ के नहीं समझ पाते, तो play store में जा कर के आप ये ऐप डाउनलोड करें, कोर्स को बाई करें। ठीक है, फिलहाल अब हम लोग चलते हैं अपने जो टारगेट है हमारा आज का cloze test का डिस्कशन, वो डिस्कशन करने चलते हैं। ये रहा cloze test आपके सामने। देखो होता क्या है कि जो ये cloze test होते हैं ये सारे के सारे पैसेजेस के ही फॉर्म होते हैं। इस तरह के <coughs> I am sorry, इस तरह के क्वेश्चंस दे करके आपके English के कॉम्प्रिहेंशन एबिलिटी को टेस्ट करने की कोशिश की जाती है। इसमें होता ये है कि इस बड़े passage में से कुछ वर्ड्स को हटा दिया जाता है, चार ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं और इन ऑप्शंस के हेल्प से आपको सेंटेंसेस पूरा पढ़ना होता है, पढ़ के समझ के उसमें इनके सही वर्ड को फिट करना होता है। चले मैं समझाने की कुछ कोशिश करता हूँ और आप भी साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी इसका काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। आइए देखने की कोशिश करते हैं। जैसे सेंटेंस की शुरुआत हुई है आर्टिकल 10, द, अभी इन्हीं चारों में से एक लगाना है हमें। एडवांटेज लगाएं, चैलेंज लगाएं, सोल्यूशन लगाएं या एस्पेक्ट लगाएं। एस्पेक्ट को तो जानते ही होंगे आप लोग, हिंदी में पहलू कहते हैं। एडवांटेज मतलब फ़ायदा, चैलेंज का मतलब हो गया चुनौती, सोल्यूशन का मतलब हल। अब चेक करिए यहाँ क्या दिया है। यहाँ ये बोला गया है क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन है क्या एक of the most pressing issues. मतलब मोस्ट प्रेसिंग इश्यूज का मतलब ये है आपका कि एक बहुत ही बड़ी समस्या, एक ऐसी समस्या जो ऐसे मुद्दे हैं, एक ऐसा मुद्दा जिसको तुरंत डील किया जाना बड़ा ज़रूरी है, एक अर्जेंट मुद्दा। जो कई सारे अर्जेंट मुद्दे मुद्दे हैं आ, उनमें से एक है जलवायु परिवर्तन। तो जलवायु परिवर्तन का क्या है, अच्छा आगे पहले समझ लें कैसे issues facing the world today. आज के टाइम में जो पूरा विश्व फेस कर रहा है, उन सारे विश्व में से कोई ना कोई एक चीज जलवायु परिवर्तन के क्या है, फायदा। फायदा तो हो नहीं सकता जब फेस ही कर रहा है, सामना कर रहा है तो जिसको डील किया जाना है। सोल्यूशन तो है नहीं, पहलू तो है नहीं, वो है चैलेंज। मतलब कि the challenge of climate change जलवायु परिवर्तन की जो चुनौती है वो चुनौती क्या है? Is one of the most pressing issues facing the world. आज के टाइम पे विश्व जो बहुत सारे मुद्दे हैं, उन मुद्दों को जिनको कि वो डील कर रही है, उन चुनौतियों में से जो सबसे बहुत ज़्यादा एक अर्जेंट चुनौतियां हैं जिनको ध्यान दिया जाना ज़रूरी है, उनमें से एक चुनौती है आपके जलवायु परिवर्तन की चुनौती। यानी यहाँ पे पढ़ के हमें समझ में आया कि जो सही ऑप्शन बनेगा इसका वो क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। आपको इसमें समय देना पड़ेगा, थोड़ा समय तो देना पड़ेगा, कम से कम 500-700 cloze test समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप पढ़ते हैं तब जाके आपकी समस्या सॉल्व होगी। समझ में आई बात? तो इसमें हिम्मत नहीं हारना है, आपको मेहनत करते रहना है। और हाँ, वीडियो ये कैसी लगी इसको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइएगा, दोस्तों के साथ इसे शेयर भी ज़रूर करिएगा और इसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to the channel, जिससे कि जो अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस हैं वो आप लोगों तक जल्द से जल्द आ सकें। यहाँ देखें क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं इसके। तो ये तो बन गया आपका कि यहाँ पे चैलेंज ही था, तो यहाँ तो खैर कोई इशू है नहीं, है ना। Challenge of climate change is one of the most pressing issues facing the world today. Rising temperature, देखिए राइज वर्ड का मतलब होता है बढ़ना, बढ़ता हुआ तापमान। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स, एक्सट्रीम मतलब जो मौसम जो हमारे बदलते रहते हैं, उस इससे रिलेटेड जो घटनाएं हैं वो। Melting ice caps, ice cap समझते हैं क्या होता है आप? धरती का वो हिस्सा जो हमेशा बर्फ की परत से ढका रहता है, वहां पे उस, उसको कहते हैं आइस कैप, है ना। आप देखते होंगे तैरती हुई बर्फ। तो मेल्टिंग आइस कैप्स का मतलब क्या है कि बर्फ की पिघलती हुई परतें आर, ये सब के सब क्या हैं आपके? बढ़ता हुआ टेम्परेचर, वेदर कंडीशंस, बर्फ की पिघलती हुई परतें, ये क्या है? Just a few, a few का मतलब कोई, ये सिर्फ कुछ एग्जाम्पल्स हैं of the, of a changing climate, of the क्या, किसके उदाहरण है आपके ये सब। अब ये बहुत अच्छे काम तो हो नहीं रहे हैं कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती चली जा रही है, वेदर के जो एक्सट्रीम कंडीशन है, कहीं ठंडा है तो बहुत ज़्यादा ठंडा ही हो जा रहा है, बहुत गर्मी होने लग रही है, बारिश नहीं हो रहा है, अब बारिश अगर हो रही है तो इतना ज़्यादा हो जा रही है कि बाढ़ की कंडीशन बन जा रही है। ये सब क्या है हमारे लिए? ये सब इम्प्रूवमेंट तो है नहीं, एडवांसमेंट्स विकास तो है नहीं, फायदे तो है नहीं, ये बनेंगे क्या? कॉन्सिक्वेंसेज। कॉन्सिक्वेंसेज वर्ड का मतलब होता है परिणाम। ये सब आपके परिणाम है, सिर्फ कुछ परिणाम हैं ऑफ अ चेंजिंग क्लाइमेट, किसके? जो परि, जलवायु परिवर्तन हो रहा है इसके कुछ परिणाम है ये। टू कम्बैट दिस, इससे जीतने के लिए, इससे लड़ने के लिए मेनी कंट्रीज, जो बहुत सारे देश हैं, हैव, चूंकि सब्जेक्ट प्लूरल है तो भी प्लूरल फॉर्म में ही रखा गया है हैव. प्लेज का मतलब होता है टू प्रॉमिस समबडी, किसी चीज़ को करने का वादा करना। तो कई सारे जो देश हैं उन्होंने वादा किया है, कसम लिया है क्या? टू रिड्यूस, टू रिड्यूस का मतलब कि कम करना, क्या कम करना? Their green house gas emission.
जो उनके green house gas emission, emission मतलब गैसों को छोड़ना, रिलीज करना, गैस को छोड़ना, जो जितना ज़्यादा छोड़ रहे हैं उसकी संख्या में कहीं ना कहीं से मतलब उसकी मात्रा में कमी लाना। लेकिन अब उल्टा होगा, प्रोग्रेस जो विकास है इस पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हैज बीन स्लो, बड़ा ही धीरे रहा है, बहुत अच्छा नहीं है। इन एडिशन, इसका मतलब है के अतिरिक्त, सम पीपल, इसके अतिरिक्त कुछ लोग are still sceptical. Sceptical word का मतलब पता है क्या होता है? डाउट में होना, संदेह में होना। मतलब इसके अतिरिक्त एक तो ये सारी समस्याएं हैं, इन समस्याओं का हल नहीं निकल रहा, उसके अलावा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी भी डाउट में हैं। किस चीज में डाउट में है? आगे बढ़ते हैं। किस बात का डाउट है भाई आपको? Sceptical of the fiction, myth, reality, deception. Deception का मतलब होता है ट्रिक, धोखा किसी को देना, मिसलीड करना, ऑफ द क्लाइमेट चेंज और believe that it's a natural occurrence that humans can not do much about. देखिए इसमें क्या लिखा गया है, अकरेंस का मतलब हो गया घटना, एक ऐसी घटना जो कि इंसान बहुत ज़्यादा इसके रिलेटेड कोई चीज़ कर नहीं कर, कर सकते, मतलब इंसान का इसमें कंट्रोल नहीं है। आगे क्या बोला गया कि जो बहुत सारे लोग हैं, most of some people are still, अभी भी उनको इस बात पर डाउट है। किस बात का? कि जो ये क्लाइमेट चेंज है इस पे वो डाउट करते हैं। किस बात पर डाउट करते हैं? कि इसकी reality, sceptical of the reality, भाई डाउट है उनको तो किस पे होगा? रियलिटी पे ही होगा। उनको इस बात की रियलिटी पे शंका है, या फिर उनका ऐसा मानना है कि इट्स अ नेचुरल अकरेंस, ये एक प्राकृतिक घटना है। मतलब जो भी ये टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, वेदर कंडीशंस जो एक्सट्रीम होती चली जा रही हैं, या ये जो आइस की बर्फ़ की परतें जो पिघलती चली जा रही हैं, और जो ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, एमिशंस जो फैक्ट्रीज हो रहे हैं, ये सब एक नेचुरल फेनोमेनन है। इसमें इंसान बहुत ज़्यादा नहीं कर सकता, ऐसा कुछ लोग मानते हैं। ठीक है, आगे देखिए हाउ एवर, देखिए हाउ एवर एक एडवर्ब है। हाउ एवर हम यूज करते हैं एक कॉन्ट्रास्ट, एक नेगेटिव अपोजिट रिजल्ट बताने के लिए कि यार कि पीछे कुछ बात हुई है उसका उल्टा बताने के लिए, किंतु परंतु। लेकिन साइंटिस्ट का अपना ऐसा मानना है, साइंटिस्ट एग्री करते हैं that urgent action is needed, मतलब कि बहुत ही तत्काल रूप से एक्शन का लेना जरूरी है। क्यों? ताकि रोका जा सके, to prevent the worst impact, जो सबसे खराब प्रभाव है, इंपैक्ट मतलब प्रभाव, वर्स्ट मतलब सबसे बेकार प्रभाव है, क्लाइमेट चेंज का जो सबसे बुरा प्रभाव है उससे बचा जा सके। क्योंकि आज जैसे हो क्या रहा है कि आइस मेल्ट हो रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, आइस के मेल्ट होने की वजह से समुद्र का जो वाटर लेवल है वो बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ते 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 टाइम ऐसा आएगा कि वो जो वाटर लेवल है वो धरती का जो सरफेस है हमारा इसके ऊपर जाएगा, लोग डूब जाएंगे। तो बहुत सारी समस्याएं आ सकती हैं इनसे, तो उनसे बचने के लिए इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए, ऐसा साइंटिस्ट मानते हैं। दिस इंक्लूड्स, इसमें क्या क्या सम्मिलित है, नॉट ओनली रिड्यूसिंग इमिशंस, मतलब ये जो गैसेज जो इमिट हो रहे हैं सिर्फ उनको कम करना नहीं है, But also adapting to the changes. Adapt मतलब होता है अपने आप को किसी चीज़ के अनुकूल ढाल लेना, बल बल्कि ये भी जरूरी है कि जो चीज़ें बदल चुकी हैं उसके हिसाब से अपने आप को ढाला जा सके। दैट हैव ऑलरेडी, आगे देखिए चौथे मैंने, that have already occurred. Occurred का मतलब क्या है कि जो घटित हो चुकी है। रिवर्स का मतलब हो जाए कि, कि उल्टा हो चुका है। सीज का मतलब करने, रिवर्स मतलब वापस जा चुके हैं, तो वापस आने की तो बात ही नहीं हुई है। सीज का मतलब होता है टू स्टॉप, रोक देना किसी चीज़ को, तो रुका तो है ना, स्टेबलाइजिंग नहीं। यहाँ पे लिखा है हैव, तो हैव का मतलब क्या बन गया आपका, वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, तो ये नहीं है तो हटा दीजिए, ये भी नहीं है हटा दीजिए, ये भी नहीं है हटा दीजिए, ये थर्ड फॉर्म आया, जो ऑलरेडी हो चुकी है उसके अनुसार आप अपने आप को ढाल सकें। दिस माइट, आगे, this might involve building sea walls to protect against rising sea level. मतलब जो ये बढ़ते हुए सी का लेवल है, जो जल स्तर बढ़ता जा रहा है, उससे सुरक्षा कर, सुरक्षित करने के लिए लोगों को, तो ये सारी चीज़ें क्या क्या करती हैं, उसमें इन्वॉल्व किया जा सकता है, सम्मिलित किया जा सकता है कि बिल्डिंग सी वॉल्स, समुद्र के किनारे दीवाल्स बनाई, दीवारें बनाई जाएं जिससे कि वो वाटर लेवल से लोगों को सुरक्षा दिया जा सके। प्लांटिंग, उगाया जाए क्या, ड्रॉट रेजिस्टेंट क्रॉप्स, क्रॉप्स मतलब फसल है, ड्रॉट मतलब सूखा, रेजिस्टेंट मतलब रोकने वाला, सूखे को रोकने वाला फसल पैदा किया जाए। और डेवलपिंग न्यू टेक्नोलॉजीज, या फिर उत्पन्न किया जाए, विकसित किया जाए नई तकनीकी को, टू रिमूव, ताकि हटाया जा सके कार्बन, जो कार्बन है हमारा, फ्रॉम द एटमॉस्फेयर। मतलब कई सारी चीज़ें बात हुई हैं, सारी हैं। इसमें एक बात ये भी कही गई है कि कार्बन तो ऑलरेडी हमारे एटमॉस्फेयर में है, तो उनको हटाने के भी, उनको एब्जॉर्ब करने के भी नई टेक्निक बनाई जानी चाहिए। अल्टीमेटली, अंततः, addressing climate change, climate change को एड्रेस करना, क्लाइमेट चेंज को, जलवायु परिवर्तन को संबोधित करना विल रिक्वायर, अगर आप ये करना चाहते हैं तो आवश्यकता किन किन चीज़ों की होगी, अ एफर्ट फ्रॉम इंडिविजुअल्स, मतलब जितने भी लोग हैं, अलग अलग इंडिविजुअल्स हैं, जितने भी गवर्नमेंट्स हैं, बिजनेसेस हैं अराउंड द वर्ल्ड, पूरे विश्व भर में, उनका कैसा एफर्ट चाहिए, इंडिविजुअल एफर्ट चाहिए। सॉलिटरी का मतलब भी होता है लोनली, तो कुल मिला के सेपरेट, ये इंडिविजुअल सेम ही हो गया। तो कैसा एफर्ट होना चाहिए, सबका अलग अलग या सबका ज्वाइंट एफर्ट होना चाहिए। जाहिर सी बात है कि आपका ज्वाइंट एफर्ट की ही बात हो रही है सबसे, तो ज्वाइंट एफर्ट की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। यानी कुल मिला जुला करके कि ये जो cloze test, cloze test था, this was based on climate change, कैसे कैसे चेंजेस हो रहे हैं, इसमें लोगों का क्या मानना है, साइंटिस्ट क्या मानते हैं, and what we need to do to protect against all these problems. समझ में आई बात? तो वीडियो कैसी लगी इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या ऐसे वीडियोज़ और चाहिए आपको? अगर चाहिए तो बताइए। तो बस इतना ही रखते हैं आज की वीडियो में। Thank you very much, bye bye.